अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज मैं आपको बता रही हूँ कच्चे आम की सब्ज़ी कैसे बनती है। यानी कि कैरी होती है ना जो, और अब कैरी का सीज़न भी चल रहा है, तो इसमें कच्चे आम की सब्ज़ी को किस तरह बनाया जाता है। उसके लिए मतलब मैंने ली है एक किलो कैरी, आप उसके अकॉर्डिंग अपना सामान देख लेना। तो मैंने डेढ़ किलो पानी लिया है, उसमें मैंने दो चम्मच नमक ऐड किया है, ठीक है। दो चम्मच मैंने नमक ऐड कर लिया। उसी के साथ मैं इसमें दो चम्मच डालूँगी maithidana. maithidana होता है वो दो चम्मच इसमें डालना है। दो चम्मच आपको लेना है sounf के दाने, sounf दाने भी आपको दो चम्मच लेना है। और इसमें आपको आ, एक चम्मच haldi पाउडर डालना है और आपको एक या दो चम्मच आपको नमक ऐड करना है, क्योंकि नमक डालने से पहले क्या होता है, जो हमारी कैरी होती है ना उसमें नमक अच्छे से ऑब्जर्व हो जाता है। हम बाद में नमक डालते हैं तो अंदर से वो फीकी फीकी सी कैरी निकलती है, तो नमक पहले इस पानी में आप डाल लो। अब इसको अच्छे से बॉईल करना है आपको, ठीक है। कैरी को तब तक पकाना है जब तक कि जो कैरी का ऊपर का छिलका है ना ये नरम नहीं हो जाए। बहुत ज़्यादा आपको इसको नहीं उबालना कि बहुत सॉफ्ट नहीं करना है इसको, फिर बहुत सॉफ्ट होकर देते तो ये सारी ऐसे मिक्स हो जाती है तो वो अच्छा लुक नहीं आता। तो आपको इतना करना है, सत्तर परसेंट इसको आपको बॉईल करना है, सत्तर परसेंट, ठीक है। तो इसको अच्छे से आपको चलाते रहना है बीच बीच में, और जब पानी थोड़ा सा बॉईल होने लगे, ठीक है, तब इसको ढक के आप रख दो जब तक ये बॉईल है, तब तक हम अपने दूसरा सामान की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कटोरी ली है, उसमें मैं, मेरी एक किलो कैरी है तो मैंने तीन चम्मच यहाँ पर dhaniya पाउडर लिया है, ठीक है। तीन चम्मच मैंने धन, dhaniya पाउडर ले लिया। उसी के साथ मैंने दो चम्मच यहाँ पर मैं मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपकी तीखी है तो कम कर लेना, कम तीखी है तो एक्स्ट्रा डाल लेना, तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप मिर्च नमक यूज़ कर लेना, ठीक है। तो उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने एक चम्मच haldi ली है। मसाले में हमने पहले पानी में भी haldi डाली थी, बट अब फिर हमें मसाले में भी haldi डालना है, ठीक है। उसी के साथ इसमें फिर मैंने एक चम्मच लिया है garam masala, ठीक है। तो ये जो सारा मसाला है इसको अच्छे से पेस्ट बनाना है, पानी में भिगो के रखना है इस, इसको। तब तक हमारी वो कैरी बॉईल हो रही है तो तब तक इसको एक पानी में एक पानी डालकर एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है, जिससे जो हमारा मसाला है ना वो अच्छे से फूल जाता है। और पता है पहले क्या करते थे कि सिलबट्टे पे मसाला पीसते थे, वो ऐसा गीला मसाला, तो उसकी सब्ज़ी अलग ही तो रंग आती है सब्ज़ी पे और टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त वाला आता है टेस्ट भी। बट आजकल हम डायरेक्ट मसाले डालते हैं तो वो इतना अच्छा लुक नहीं आता।
उसके बाद मैंने दो चम्मच ली है सौंफ के दाने। ये सौंफ के दाना इनको आपको अच्छे से कूट लेना है, ठीक है। दरदरा सा इसको कूट लेना है, बिल्कुल मिक्स पाउडर तो नहीं करना, बट दरदरा इसको कूट लेना है आपको। ये मैंने देखो, आप देखो ये मैंने ऐसे दरदरा सा इसको कूट लिया, ठीक है। तो ये भी मेरा तैयार हो गया। तो इसको एक साइड में, ये देखो मेरी जो कैरी हैं वो अच्छे से उबलने लगी हैं और इनका जो छिलका है वो भी ऊपर से थोड़ा नरम हो गया। तो मैं इसको पानी सारा निकाल दिया, इसको सा, आप सारा पानी इसका निकाल देना। उसके बाद आपको एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में जो मैंने वो सौंफ दरदरी कूटी थी, उसी सौंफ को मैंने कढ़ाई में छौंक में डाल दिया। मैं इसमें जीरा, प्याज, लहसुन कुछ नहीं डाल रही, बस मैंने सौंफ का छौंक दिया है। उसके बाद जो हमने मसाला भिगो के रखा था उस मसाले को इसमें अच्छे से भूनना है। मसाले को तब तक भूनना चाहिए जब तक कि उसमें जाली पड़ने लग जाए मसाले में, और जो तेल है ना वो मसाला छोड़ दे। तो उसका मतलब ये है कि हमारा मसाला अच्छे से भुन गया। जब तक मसाला अच्छे से नहीं भुनता, अच्छे से नहीं पकता, तब तक सब्जी में स्वाद अच्छा नहीं आता, ठीक है। अब मेरा देख रहे हैं कि आप मसाले ने तेल अलग छोड़ दिया। उसके बाद जो कैरी हमने बॉईल करके रखी है उन कैरी को इसमें ऐड कर लेना है, ठीक है। तो इसके हल्के हाथ से इसको चलाते हुए धीरे धीरे जो हमारा सारा जो मसाला है उसको अच्छे से सब में मिक्स कर देना है, जिससे कि हमारे कैरी के अंदर भी जो वो मसाला है वो अच्छे से अंदर चला जाए, ठीक है। नहीं तो कैरी अंदर से भी ऐसे निकलती है, फिर वो टेस्ट नहीं आता। तो सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करके और इसको फिर स्लो गैस कर देनी है आपको। और क्योंकि कैरी खट्टी होती है तो खाने में अच्छी नहीं लगती, तो इसकी वजह से मैंने यहाँ पर दो चम्मच चीनी ऐड कर दी। चीनी ऐड करने से यहाँ पे ना हल्का सा खट खटास है वो कम हो जाएगा और थोड़ा सा खट्टा मीठा सा टेस्ट आता जो बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। उसके बाद कैरी को आप ढक के इसको कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए आपको बिल्कुल स्लो गैस पे इसको पकने देना है। अब यहाँ पे देखो बिल्कुल तेल अलग हो गया, मसाला अच्छे से सारे कैरी में हमारा आ, सारा आ, मतलब कैरी में अच्छे से चारों तरफ मसाले ने कवर कर लिया कैरी को, वो कितने अच्छे से ये मसाला इसमें मिक्स हो गया, ठीक है। तो आप इस तरह से कैरी बना के देखना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ठीक है, और बहुत अच्छी कैरी।